अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. So today I am preparing mutton raan roast की recipe with rice, जो कि बड़ी ही मज़ेदार और टेम्पटिंग होने वाली है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें and don't forget to click the bell icon so you will never miss any update in future. Also इसको घर में ज़रूर ट्राई आउट करिएगा and do let me know in the comment section. So चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरे पास ये दो किलो की रान है, इसमें मैं डीप प्रॉपरली जो है वो कट्स लगाऊंगी दोनों साइड। ऑल्सो जहाँ पर हड्डी होती है वहाँ पर मैं एक प्रॉपर सा कट लगाऊंगी ताकि ईज़िली मैं इसको बेंड कर सकूं। Then simply मैं इसके ऊपर नमक जो है वो स्प्रिंकल कर रही हूँ और मैं अपने हाथ की मदद से पूरी तरफ जो है वो स्प्रेड कर रही हूँ नमक को। बहुत प्रॉपरली हमने जो है वो नमक को कोट कर देना है। अब आप देख सकते हैं कि मेरी जो रान है वो बहुत ईज़िली बेंड हो पा रही है। अब मुड़ने के बाद आराम से मैं इसको एक ज़िप लॉक बैग में एट टू टेन आवर्स के लिए फ्रिज में रख दूंगी। If you don't have a zip lock bag don't worry, आप सिंपली इसको किसी प्लास्टिक की रैपिंग पेपर में भी रैप कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा टाइम के लिए इसको स्टोर करके रखना है तो आप इसी सेम मेथड को फॉलो करते हुए इसको फ्रिज की जगह बस फ्रीज़र में शिफ्ट कर दें। और ये जो है नमक का जो मेथड है ये बहुत आराम से हो जाता है। इससे क्या होता है कि आपको पपीता वगैरह लगाने की भी कोई नीड नहीं है। अब हम इसकी मैरिनेशन प्रिपेयर करेंगे, जिसमें आधे कप दही में लाल मिर्च पाउडर वन टेबल स्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, कुटी लाल मिर्च वन टीस्पून, ज़ीरा पाउडर वन टेबल स्पून, कुटा हुआ धनिया यानी धनिया को हम कूट लेंगे और वो ऐड करेंगे इसमें टू टेबल स्पून के बराबर। Then काली मिर्च वन टीस्पून, फूड कलर हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून के बराबर। Then we are adding लहसुन अदरक का पेस्ट दो दो टेबल स्पून, which means के इंडिविजुअली दोनों को हमने ऐड करना है दो tablespoon. Then we are adding lemon juice, यानी कि एक बड़े साइज़ के नींबू को आपने जो है स्क्वीज़ कर लेना है इसके अंदर। Then lemon squeeze करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे कचरी powder one tablespoon, salt which is नमक वन टीस्पून, और लास्टली हम इसमें जो फाइनल इंग्रेडिएंट ऐड कर रहे हैं वो है बेसन, जो कि हम ऐड करेंगे टू टेबल स्पून। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को दही में ऐड करने के बाद हम इसको बड़ा ही अच्छा सा मिक्स देंगे ताकि कोई भी लम्स वगैरह ना रह जाएं। बहुत प्रॉपरली इसको मिक्स कर रही हूँ मैं। जब तक मैं इसको मिक्स कर रही हूँ you guys go and subscribe to my channel, और आपको वीडियो अगर अच्छी लग रही है तो इसको लाइक, कमेंट और शेयर तो ज़रूरी करें। Now you guys can clearly see कि हमारा पेस्ट जो है वो बड़े ही एक चटपटा और मज़ेदार सा प्रिपेयर हो गया है एंड now it's ready कि हम अपनी रान को इससे कोट कर लें। अब मैं प्रॉपरली आप लोगों को मैरिनेशन का प्रोसीजर सिखाऊंगी, जिसमें हमने जहाँ पे कट्स लगाए थे उसमें बड़ा ही प्रॉपरली हमने इस पेस्ट को जो है वो फिल करना है। डीप कट्स जो हमने स्टार्टिंग में लगाए थे हम उनके अंदर इस सारे पेस्ट को बहुत प्रॉपरली फिल इन कर देंगे। आगे पीछे प्रॉपरली हमने इसको फिल करना है। आप देख सकते हैं एक तरफ से बिल्कुल प्रॉपरली फिल हो गया है, तो मैं इसको जल्दी से जो है वो टर्न कर दूँगी और बहुत अच्छे से इसको जो है वो इस तरफ भी लगाऊंगी। जितने भी डीप कट्स हैं उनके अंदर इसको फिल करूंगी अपने हाथ की मदद से। आप ग्लव्स पहन लेगा ताकि बहुत कंफर्टेबली आप इस काम को कर सकें। मसाला लगाने के बाद इसको ऑलमोस्ट टेन टू ट्वेंटी मिनट्स जो है आपने ऐसे ही कवर करके छोड़ देना है। आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स ऑलमोस्ट हम ये दो फॉइल पेपर के पीस ले रहे हैं। Then मैं इसके ऊपर अपनी रान को प्लेस करूँगी और सिंपली अपने फॉइल पेपर को जो है वो रैप कर दूँगी। आप देख सकते हैं कि जो मैंने कट लगाया था बीच में से कितनी आसानी से हमारी रान फ़ोल्ड हो रही है, बेंड हो रही है, बड़े आसानी से उसको मोड़ के मैंने पैक कर दिया है। अब you guys can clearly see कि ये कितनी ज़्यादा छोटी हो गई है फ़ोल्ड होके। आप लोगों ने भी सेम प्रोसीजर को फॉलो करना है। Then मैं एक पतीली में जो है आधा कप के बराबर पानी ऐड करेंगे। Then उसमें तेज़पत्ता दो अदद, कुछ काली मिर्चें, फिर बादियान का फूल, कुछ लौंगे मैं ऐड करूँगी। Then मैं इसमें दालचीनी के दो टुकड़े ऐड कर दूँगी, बिल्कुल साबुत इसके अंदर वो ऐड करने हैं। Then last ingredient जो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वो है इलायची की ऑलमोस्ट बड़ी इलायची एक अदद और छोटी इलायची मैंने ऐड करी है तीन से चार अदद। Then मैं इसमें एक स्टैंड रखूँगी, जाली वाला स्टैंड है ये मेरे पास, ये मैंने इसके अंदर रखा है। One thing which you have to make sure, आपको ख्याल रखना है इस बात का कि आपका जो स्टैंड है वो पानी से टच ना हो। अब हमने जो रान फॉइल पेपर में कवर करी थी हम उसको इसके ऊपर रख देंगे और ढक्कन को अच्छे से ढांक देंगे और कोई वेट उसके ऊपर रख देंगे। अब इसको पहले टेन मिनट्स हाई फ्लेम पे, देन ऑलमोस्ट टू आवर्स के लिए इसको लो फ्लेम पे पकाना है। आफ्टर टू आवर्स, अच्छा एक चीज़ का जो आपने ध्यान रखना है कि एकदम पैक रहे ताकि प्रॉपरली ये कुक हो जाए दो घंटे के लिए जो हम लो फ्लेम पे पका रहे हैं। आफ्टर टू आवर्स आप क्लियरली देख सकते हैं कि हड्डी जो है वो गोश्त से अलग हो गई है, which means कि ये बहुत प्रॉपरली कुक हो गया है। अब नेक्स्ट स्टेप में इसके अंदर थोड़ा सा मसाला जो है वो ऐड अप करूँगी। जो मसाला मैंने मैरिनेशन के लिए रेडी किया था, दही में चीज़ें ऐड करके उसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड किया और सारे मसाले को ब्रश की हेल्प से मैं इसके ऊपर स्प्रेड अप कर दूंगी। Then आप देख सकते हैं कि फॉइल पेपर में ही रखे हुए मैं इसको माइक्रोवेव में रख रही हूँ। इसमें मैंने थोड़े से वेजिटेबल्स कट करके ऐड कर दिए थे, जैसे कि आलू, प्याज, खीरा और टमाटर। अब हम इसको 200 सेंटीग्रेड पे पकाएंगे ऑलमोस्ट 20 मिनट्स के लिए। मैंने ऊपर का ग्रिलर जो है वो ऑन किया है ताकि एक ज़बरदस्त सा कलर आ जाए इसके ऊपर। Now we are moving towards the next step, जिसमें मैं राइस प्रिपेयर करूँगी, जिसके लिए सबसे पहले मैंने टू टेबल स्पून के बराबर घी ऐड किया है पैन में। Then उसमें चॉप हुई हुई प्याज ऐड करी है, उसको थोड़ा सा मैं ट्रांसलूसेंट होने दूँगी और ऐड कर दूँगी ज़ीरा। ज़ीरा ऐड करने के बाद मैं इसको अच्छे से मिक्स करूँगी और मैंने जो मसाला मैरिनेट करा था दही के लिए, आप देख सकते हैं कि एंड तक हमारा मसाला यूज़ हो रहा है, वो ऐड कर दूँगी राइस के लिए। ऑनेस्टली गाइस इसको एंड तक ज़रूर बचा के रखिएगा ताकि ये टेस्ट को जो है वो बहुत ज़्यादा इन्हांस करेगा। Now I am adding a chicken cube in it, क्योंकि टेस्ट इन्हांसर में जो ये चिकन क्यूब्स होती हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, तो मैंने ये भी इसके अंदर ऐड कर दी है। Then हम इसमें नमक ऐड कर रहे हैं। वन टीस्पून नमक की जो क्वांटिटी है वो कम है क्योंकि ऑलरेडी जो है वो मैंने मसाला जो है वो उसमें नमक ऐड किया हुआ था, तो इसलिए नमक ज़्यादा हो जाएगा। Then मैं इसके अंदर ऐड करूँगी जो मैंने Raan roast करी थी उसकी जो यखनी है मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। अब हम इसमें एक जोश आने देंगे, which means we'll bring it to boil. जैसे ही इसमें बॉयल आने लग जाएगा हम इसमें चावल ऐड कर देंगे जो हमने फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स दो ग्लास चावलों को सोक करके रखा था वो इसमें ऐड कर देंगे। दो ग्लास चावलों में हम तीन ग्लास के बराबर पानी ऐड करेंगे। Then simply जैसे हम नॉर्मली चावल को प्रिपेयर करते हैं उस तरीके से हमने इसको पकाना है। अब आप देख सकते हैं हमारे चावल ऑलमोस्ट रेडी हैं, तो हम इनको फाइव मिनट्स के लिए लास्ट में दम पे रख देंगे।
And as you guys can see कि मटन रान जो है एकदम रेडी है। आप लोग देख सकते हैं कितनी चटपटी और मज़ेदार ये लग रही है। In my family everybody loves it कि थोड़ा सा डार्क हो, प्रॉपरली कुकड हो। आप लोग चाहें तो पाँच से दस मिनट कम भी इसको पका सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने कितना टेस्टी वे में इसको सर्व आउट किया है। आप भी इसको सेम तरीके से सर्व कर सकते हैं। And trust me you guys, ये जो राइस थे इसके साथ ही मेरी फैमिली को ज़्यादा अच्छे लगे। I recommend you all कि इसको ज़रूर ट्राई आउट करें और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। Also do subscribe to my channel. अल्लाह हाफिज़।